हेलो सर, सॉरी पहले तो मेरा इंटरनेट चला गया था।
हाँ जी उमैर भाई।
वो था कि भाई पर्पस मेरा ये है कि मैं आऊँगा, ज़िंदा रहना है और उसके बाद मतलब फिर निकल जाना है। क्योंकि इस्लाम ये बोलता है कि भाई आप जो है ना आपका आफ्टर लाइफ होगा, हो सकता है अगर आपके बहन-भाई ने अच्छे अमल किए हों, उनके मतलब इसके बाद आप जो है ना उनसे मिलोगे और फॉरएवर मिलोगे। तो वो एक बिलीव अलग और ये एक बिलीव अलग कि जो है ना मतलब आप मर जाओगे तो फिर एक्जिस्टेंस आपकी एकदम से खत्म।
पहले ये बात मान लें कि हमारे किसी चीज पे बिलीव करने से क्या उसकी हकीकत पे फर्क पड़ता?
नहीं।
नहीं। तो लेकिन ये हमें पता है कि कुछ बिलीफ बिलीफ्स ऐसे होते हैं जो दिल को अच्छे भी लगते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो नहीं अच्छे लगते, जैसे हाँ, तो लेकिन म्यार एक ही है कि हमने मानना उसी चीज को है जिसका कुछ सबूत हो।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ।
जैसे लोगों को अच्छा ख्याल आता है अगर मैं सदके का बकरा दे दूंगा तो मेरे बच्चों की हालत बीमारी दूर हो जाएगी, अच्छा ख्याल है, लोग कर देते हैं।
अच्छा। हाँ, हाँ, सही है। हाँ, हाँ।
लेकिन अगर इस चीज का सबूत नहीं है तो आप अपने पैसे जाया करा रहे हैं और बेचारे बकरे को एवं मरवा रहे हैं, क्योंकि दलील है उसकी बहुत सारी है, लेकिन जो वहमी लोग होते हैं ना वो नहीं मानते इस बात को।
हाँ। हुँ। हाँ। अच्छा।
अब देखें गोरे जो हैं, गोरों के बच्चे भी बीमार भी होते हैं, ठीक भी हो जाते हैं, तो गोरे तो नहीं देते काले बकरे।
हुँ, हुँ। सही बात।
हमारे हमारे पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में बच्चे को छींक आ जाए तो काले बकरे दे देते हैं।
हुँ, हुँ। सही बात।
<laughs> तो तो इससे पता चलता है कि ये जो हमारे बिलीफ्स है ना वो दिल को बहलाने के लिए।
हुँ।
तो उसी तरह आपका अगर ये बिलीफ है ना कि आप मरने के बाद अपने बहन भाई माँ बाप से मिलेंगे हम, तो ये दिल बहलाने के लिए तो अच्छा है ये बिलीफ, लेकिन इसका कोई हकीकत एविडेंस कोई नहीं है इसका।
हाँ। हाँ। मगर इसका कोई एविडेंस नहीं। अच्छा। ठीक है। अच्छा तो अ, एक दूसरा सवाल कि अगर जैसे मैं मुस्लिम हूँ, I am a Muslim by birth, माँ-बाप भी मुस्लिम, सब मुस्लिम। अब मैंने न अब मैं अपने हिसाब से बोला, आप माने ना माने, मगर मैंने ना चोरी की, से झूठ भी छोटे-मोटे, मगर कोई ऐसा बड़ा झूठ नहीं बोला, ना मैं बीवी पे हाथ उठाया, ना मैं कोई ज़ुल्म करता हूँ, तो मैं आपके नज़र में एक अच्छा इंसान हूँ अगर मैंने चलो इस्लाम कबूल किया है। और मैं सब गया, बस ये मैं क्लियर अच्छा, तो मैं अच्छा इंसान हूँ आपके मतलब आप एज़ अ जैसे मेरा एक दो एक दोस्त है, उसने जैसे ही मुझे उसने मुझे क्योंकि हम लोग का ट्रस्ट लेवल ऐसा है कि उसने मुझे ओपनली शेयर किया कि यार मैं मज़हब छोड़ना चाहता हूँ।
हाँ, आप अच्छे हैं, ठीक ठीक है,
तो मैंने नहीं तलवार उठाई उसके ऊपर कि भाई मैं गर्दन वर्दन उड़ा दूँगा या मैंने 10 लोग जमा कर दिए।
अच्छी बात है। यही आपके अच्छे यही आपके अच्छे होने की दलील है।
ठीक है, नहीं हाँ, वही मैं बोल रहा हूँ कि जो
लेकिन लेकिन मैं आपको बताऊं, मोस्टली लोग जो होते हैं ना, मोस्टली लोग अल्ट्रुइस्टिक ही होते हैं और वो अच्छे ही होते हैं।
हुँ।
आपका टेस्ट तब होगा जब आपकी उस दोस्त के साथ लड़ाई हो जाएगी किसी भी बात पे, पैसे के चक्कर में या किसी भी मामले में,
हाँ। हाँ। हुँ। हाँ।
हाँ।
फिर क्या आप उसके पीछे उसके राजों को खोलेंगे या नहीं खोलेंगे? तब असल टेस्ट आपका तब होगा।
नहीं, हमारा नहीं ज- नहीं, हमारा पता है सीन क्या होता है?
अभी तो सब अच्छा है ना? अभी तो सब अच्छा है।
जैसे ढाबे पे बैठे होते हैं ना, वो जो पाकिस्तान में बोल रहे होते हैं भाई चाय ढाबा वगैरह, तो उसमें हम लोग बैठे होते हैं, इस पे डिबेट कर रहे होते हैं। वो ये बोल रहा होता है कि नहीं यार वो एवोल्यूशन वगैरह है, तो मैं उसे कर रहा होता हूँ, ऐसी हीटेड आर्गुमेंट हो जाती है, उसके बाद बोलते हैं कि अच्छा यार मैं तेरे पैसे भरूँ, ऐसे करके हम लोग निकल जाते हैं। मतलब ऐसा होता है कि यार हाँ, कभी किया हमने डिबेट की नहीं थी।
चाहे
हाँ, तो हमारा तो ऐसा है कि भाई व- अगर हम लोग डिबेट भी करते हैं तो उसके बाद मैं उसके खाने के पैसे भरता हूँ कि नहीं यार मैं भरता हूँ तेरे पैसे। तो मेरा तो उसके साथ हुआ है, तो मैं ये सो- सोचना चाह रहा मैं अ, मतलब आपसे पूछना चाह रहा था कि मैं आपकी नज़र में तो एक अच्छा इंसान हुआ ना?
अगर आप गलत काम नहीं करते, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाते, तो आप अच्छे इंसान हैं।
मैं नहीं करता।
हाँ, तो बस अच्छे इंसान हैं।
मैं अपनी मैं बिल्कुल नहीं करता। तो मैं ऐसे ही मैं बोल रहा हूँ कि आपको और ये मुझे मेरे माँ-बाप ने सिखाया है और वो क्योंकि वो भी मुस्लिम थे और मेरे नाना थे वो स्क- स्कॉलर थे, उन्होंने मुझे ये सिखाया तो मैं मतलब एक हाँ।
हाँ, तो बस फिर अच्छे इंसान हैं। अगर आपने नहीं, मैं आपको बताता हूँ। नहीं, उन्होंने नहीं आपको उन्होंने किससे सीखा? उन्होंने इंसानियत से सीखा। क्योंकि अगर आप ये कह रहे हैं ना कि आपको अच्छा होना इस्लाम ने सिखाया, तो फिर जो अच्छे लोग मुल्हिदों के घर में पैदा होते हैं, क्रिश्चियनों के घर में पैदा होते हैं, हिंदुओं के घर में पैदा होते हैं फिर वो कहाँ से अच्छे होते हैं?
हुँ। हुँ। हाँ। हाँ।
तो इसलिए इसका इस्लाम और मज़हब से है ताल्लुक लेकिन कम होता है ताल्लुक।
हुँ।
लेकिन इसका इसका ताल्लुक सुन लें, इसका ताल्लुक ओवरऑल सोसाइटी से ज़्यादा होता है।
नहीं, नहीं तो अच्छा जी। हाँ। अच्छा, सही सही। मतलब कि उनके वो तो मैं भी मानता हूँ कि उनका भी रिलिजन उनको अच्छी बात सिखाता है, क्रिश्चियनिटी भी सिखाता है।
नहीं, नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है ना। नहीं, नहीं, आप समझे नहीं मेरी बात।
अच्छा।
मैं आपको ये कह रहा हूँ मज़हब तो और भी बड़ी चीज़ें सिखाते हैं ना।
जी, जी। हाँ।
मज़हब मज़हब के अंदर गुलाम रखना है, ठीक है?
हाँ, ठीक है।
ये मुआशरे ने आपको रोका है कि गुलामी को हमने बैन करना।
अच्छा। हुँ।
मज़हब आपको इजाज़त देता है 4 बीवियाँ रखने की और अनगिनत लौंडियाँ रखने की। ये मुआशरे ने, सोसाइटी ने कहा ये काम ठीक नहीं है। मुझे अच्छी तरह याद है, अब पाकिस्तान में काम खराब हो रहा है। पाकिस्तान में जो एक से ज़्यादा शादी करता था उसको बुरा समझा जाता था। अब मौलवियों को हाथ में ये लाउड स्पीकर आ गया, इंटरनेट आ गया, तो इसलिए अब ये और उसको पॉपुलराइज कर रहे हैं, स्टिग्मा हटा रहे हैं।
हुँ।
तो मज़हब में और बड़ी चीज़ें हैं।
हाँ। नहीं तो मेरे तो अच्छा।
तो वो आपने अगर नहीं की ना तो उसकी वजह ये है कि आपको जो इर्द-गिर्द की सोसाइटी है ना उसने इन्फ्लुएंस किया आपको।
अच्छा तो मतलब मेरे जो नाना-शाना हैं उनको सबने सोसाइटी ने बोला कि भाई ऐसा नहीं करने का, वरना वो करते।
हाँ, सोसाइटी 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 करती है ना इन्फ्लुएंस। इसमें तो कोई शक की बात नहीं है।
अच्छा।
बड़े से बड़े आलिमों को सोसाइटी यही तो वजह है कि अगर आप सऊदी अरब के आलिम से बात करेंगे इस्लाम पे या बांग्लादेश के आलिम से बात करेंगे तो उसमें भी डिफरेंस आ जाता। अच्छे और बुरे की, की थोड़ी सी डेफिनेशन बदल जाती है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा।
क्योंकि सोसाइटी कर रही होती है आपको इन्फ्लुएंस। उधर का जो उठना बैठना होता है, जो इन्फ्लुएंस होता है दूसरे इकदार का, वो इन्फ्लुएंस कर रहा होता।
सही सही। अच्छा, सही जी, समझ गया मैं।
चलें, बहुत शुक्रिया sir, thank you.
ठीक। Thank you, thank you.
अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।